Delhi सरकार में जल मंत्री रहे Kapil Mishra ने पिछले दिनों Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal पर Corruption के एक के बाद एक कई गंभीर आरोप लगाए। कई दिनों की चुप्पी के बाद रविवार को Arvind Kejriwal फाइनली सामने आए और इन आरोपों का जवाब दिया। Kejriwal ने कहा कि अगर आरोपों में थोड़ी भी सच्चाई होती तो वो जेल में होते।
भारत माता की इनकलाब, इनकलाब, वंदे वंदे।
भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगने के बाद Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal पहली बार सामने आए हैं और अपने चिर परिचित क्रांतिकारी अंदाज में अपने भाषण की शुरुआत की। इस दौरान Kejriwal ने पहली बार खुद पर लगे आरोपों पर सफाई दी है। Kejriwal ने Kapil Mishra के आरोपों पर कहा कि ये खुशी की बात है क्योंकि आरोप लगाने वाले आम आदमी पार्टी को बड़ी ताकत मानते हैं।
पिछले कुछ दिनों में हमारे आंदोलन के ऊपर, आम आदमी पार्टी के ऊपर मुझे लगता है अभी तक का सबसे बड़ा हमला किया गया है। यह खुशी की बात है। खुशी की बात इसलिए है क्योंकि वो हमला क्यों कर रहे हैं? क्योंकि उनको लगता है कि हम बहुत बड़ी ताकत हैं। ऐरे गैरों पे तो हमला नहीं करते वो लोग। उन्हें डर है, उन्हें घबराहट है कि Delhi का यह आंदोलन जिसकी आवाज देश के कोने कोने में सुनाई देती है, भ्रष्टाचार के खिलाफ यह आंदोलन, इसे किसी भी तरह से कुचलना होगा। और उसे करने के लिए उन्होंने अभी तक का सबसे बड़ा हमला पिछले कुछ दिनों में किया हम लोगों के ऊपर।
खुद पर लगे आरोपों को बेबुनियाद बताते हुए Kejriwal ने कहा कि आरोपों में सच्चाई होती तो वो जेल में होते।
पिछले कुछ दिनों में खूब आरोप लगाए गए मेरे खिलाफ, मनीष सिसोदिया के खिलाफ, सत्येंद्र जैन के खिलाफ, पार्टी के खिलाफ, फंडिंग को लेके। बिल्कुल बेबुनियाद आरोप, कोई सबूत नहीं, कुछ नहीं, बस कीचड़ फेंक रहे थे, कीचड़ फेंक रहे थे, कीचड़ फेंक रहे थे कि कुछ तो चिपकेगा, कुछ तो चिपकेगा। मैं ये सोच रहा था इन्होंने 2 साल में सारी जांच एजेंसी हमारे ऊपर छोड़ रखी है, सारी एजेंसियां, सीबीआई हमारे खिलाफ छोड़ रखी है। मेरे ऊपर सीबीआई की रेड हुई, इनको कुछ नहीं मिला सीबीआई की रेड में। मैं ये सोच रहा था जैसे दूसरे नेताओं पे जब इन्होंने सीबीआई की रेड करी, उनके खिलाफ कुछ मिल गया और वो नेता चुप हो गए, क्योंकि उनकी गर्दन उनके हाथ में आ गई। अगर मेरे खिलाफ इनको कुछ मिल जाता, आज मैं आपके सामने खड़ा होकर इनकी इतनी बेबाकी के साथ बात नहीं कर सकता था। मेरी भी गर्दन इनके हाथ में होती, लेकिन कुछ करा नहीं मैंने, कोई चोरी नहीं कर रखी मैंने, कोई चोरी नहीं कर रखी मनीष सिसोदिया ने, कोई चोरी नहीं कर रखी सत्येंद्र जैन ने, हम लोगों ने कोई चोरी नहीं कर रखी। इसीलिए ये हमारे को तोड़ नहीं पा रहे। नहीं तो मैं ये सोच रहा था, ये जितने पिछले 2 महीने से आरोप लगा रहे हैं, इसमें रत्ती भर भी सच होता, इतना सा भी सच होता, अभी जेल में बैठा होता मैं।
Kejriwal यहां भी ईवीएम पर निशाना साधना बिल्कुल नहीं भूले और बीजेपी ने ईवीएम टेम्परिंग पर भी अजीबोगरीब तर्क दिए।
इन्होंने मशीनों पे कब्जा कर लिया है, ईवीएम पे कब्जा कर लिया है। ये लोग हमारे ऊपर ताना मारते हैं, जब 67 सीट आई थी तब तो कुछ नहीं बोले, अब जब हार गए तब बोल रहे हो। जब हमारी 67 सीट आई थी, सत्ता हमारे पास नहीं थी, उनके पास थी सत्ता। ईवीएम तो वो मैनिपुलेट कर सकते थे, हम कैसे कर सकते हैं? अगर हमारे पास सत्ता होती और तब हमारी 67 सीट आती तो कहते तुमने मैं ईवीएम मैनिपुलेट कर ली। सत्ता उनके पास थी और कोई सबूत सामने नहीं आया जिससे कहा जा सके कि ईवीएम मैनिपुलेट हो गई। ये लोग हरियाणा में जीते, हमने नहीं कहा ईवीएम मैनिपुलेट हुई। ये लोग महाराष्ट्र में जीते, झारखंड में जीते, कई स्टेट्स में जीते, हमने नहीं कहा। लेकिन पिछले 3-4 महीने में कुछ ऐसा हो रहा है कि चारों तरफ से खबरें आ रही हैं, पूना के अंदर ये हो गया, चंडीगढ़ में ये हो गया, पंजाब में ये हो गया, उत्तर प्रदेश में ये हो गया, उत्तराखंड में ये हो गया, भिंड में ये हो गया, वो राजस्थान का कौन सा धौलपुर में ये हो गया। चारों तरफ से खबरें आई हैं, कोई बटन दबाओ कमल आ रहा है, कोई बटन दबाओ कमल आ रहा है, तो कुछ तो गड़बड़ है।
हमेशा आरोप लगाने वाले Kejriwal अपने आधे घंटे के भाषण में इसी तरह आरोप लगाते रहे। Kapil Mishra द्वारा आप नेताओं के विदेशी दौरों की जानकारी देने के बजाय Kejriwal ने मिश्रा पर ही हमला बोलते हुए कहा कि जब अपने धोखा देते हैं तो दर्द होता है। NMF news की रिपोर्ट।